Hello and welcome you all to Beat the Street. आज Stock In Spotlight में हम बात करने वाले हैं YES BANK के ऊपर। जी हाँ, YES BANK ने एक बड़ा खुलासा यहाँ पर आ रहा है सामने कि वो अपने बैड एसेट्स, बैड जो उनके स्ट्रेस एसेट्स हैं उनको टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म को और उनके एएमसी ब्रांच को अलग करने वाले हैं। जी हाँ, YES BANK अपने बिजनेस को थोड़ा से पार्ट्स में डिवाइड करना चाहते हैं और उसको मोनेटाइज करना चाहते हैं। तो क्या है पूरी खबर हम जानेंगे। आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो अब हम जानते हैं कि क्या न्यूज़ है। तो अंडरस्टैंड करना पड़ेगा आपको कि बैड एसेट्स क्या होता है, जो कि एनपीए है या एनपीए होने वाले हैं। तो ऐसे एसेट्स को हम, ऐसे लोन्स को हम बोलते हैं बैड लोन्स और बैड एसेट्स। तो अगर कंपनी का अगर हम आपने पिछले साल का या जून क्वार्टर का अगर आपने रिजल्ट देखा हो तो काफी हैवी अमाउंट में यहाँ पर बैड लोन और बैड एसेट्स देखने को मिले हैं। तो कंपनी ने एक इन हाउस कंसल्टेंट को हायर किया है जो उनके लिए एक ऐसा स्ट्रक्चर तैयार कर रहा है जो बैड लोन और बैड एसेट्स को एक दूसरी एंटिटी को ट्रांसफर कर देगा और जिससे कंपनी को ये अपना फोकस बनाने में थोड़ी हेल्प मिलेगी ताकि वो अपने बैंकिंग सिस्टम पे ज़्यादा फोकस कर सके, rather going for a bad structure और बैड लोन और बैड एसेट्स पे फोकस करने और प्रोविजनिंग पे फोकस करने के बजाय कंपनी अपने बिजनेस, अपने बैंकिंग बिजनेस पे फोकस कर पाएगी। साथ ही साथ वो टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म को भी मोनेटाइज करने की बात चल रही है, जिसका वैल्यूएशन लगभग लगभग माना जा रहा है कि करीबन $7 बिलियन का हो सकता है। अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो इनका जो YES BANK का जो जैसा एमडी, उनके जो एमडी हैं मिस्टर कुमार ने बताया, वो एक एआरसी मॉडल पर काम करेगा। एआरसी मॉडल क्या होता है? तो एआरसी मॉडल होता है एसेट रिकंस्ट्रक्शन मॉडल। उस मॉडल में जो बैड लोन्स होते हैं या कंपनी के जो एनपीएस होते हैं वो एक सेपरेट एंटिटी को ट्रांसफर कर दिए जाते हैं। साथ ही एक वैल्यू वो सेपरेट एंटिटी हमें बैंक को प्रोवाइड करती है। उस सारे लोन्स का और मैनेजमेंट फिर एआरसी को करना होता है। वो एआरसी उस लोन से जितना भी पैसा उनको मिलता है वो अपने शेयर होल्डर्स में डिवाइड कर देती है to all the equity holders. In जितना उन्होंने पैसा लगाया होता है उनको उतना उतना शेयर उस पर मिलता जाता है। तो ऐसा कुछ मॉडल बनाने की प्लानिंग चल रही है और उसका अप्रूवल आरबीआई से 2-3 वीक में लिया जाएगा। बात करें कि एमडी का इसमें क्या कहना है, तो एमडी का बोलना था कि एडवांस बुक की अगर बात करें तो करीबन 17.3% की एडवांस बुक का बैड लोन बताया जा रहा है। वहीं कुमार का कहना है कि अगर हम कंपनी की असेट्स का बात करें तो 75% हम असेट्स का प्रोविजनिंग ऑलरेडी कर चुके हैं और 3 थर्ड पार्टी कंसल्टेंट को हमने ड्यू डिलीजेंस के लिए रखा है जो पोर्टफोलियो का एनालिसिस कर रहा है और उनका मानना है कि करीबन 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 पोर्टफोलियो 81,000 करोड़ का है। वहीं उनका मानना है कि 55,000 करोड़ की रिकवरी यहाँ पर एस्टिमेटेड है और एक्सपेक्टेड है कि 55,000 करोड़ की हमारे को रिकवरी हो जाएगी। तो उनका मानना है कि करीबन यहाँ पर 33,000 का ही प्रोविजन करने की जरूरत है, फिर भी हमने 75% का प्रोविजन कर दिया है, जिसके कारण कि बैलेंस शीट और यहाँ पर हम बैंकिंग बिजनेस जो मेन काम है एक बैंक का वो उस पर फोकस नहीं कर पा रहे हैं और बैलेंस शीट की यहाँ पर कहीं ना कहीं हालत एक बिगड़ती हुई नजर आ रही है।
जैसा कि हमने जून के क्वार्टर के रिजल्ट्स में भी देखा था, अगर आपको लिंक चाहिए तो मैं लिंक आपको आई बटन या नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां पर जाके YES BANK के रिजल्ट्स और उसके आने वाली और खबरों के बारे में भी हमारे दूसरे वीडियोज हैं वो देख सकते हैं। अगर उनका ये भी बोलना है कि यहाँ पर कंपनी का जो YES BANK का जो कंसर्न है केवल वो है कि वो स्ट्रेस्ड एसेट को अपने पोर्टफोलियो से थोड़ा अलग कर दे, ताकि जो मैनेजमेंट है और कैपिटल जो हमने अभी उठाई है वो उसका ढंग से और उसका सही ढंग से यूज हो सके और कंपनी एक बैंकिंग बिजनेस पे अपना फोकस कर सके, ना कि बैड एसेट्स और प्रोविजनिंग पर। इसके बाद बात करते हैं कि टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म में सेल की जो बात चल रही है, तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि कंपनी का एक मेजर जो शेयर है वो यूपीआई ट्रांजेक्शन में है। जैसे कि आप इमेज में देख सकते हो स्क्रीन पे कि 37% मार्केट शेयर है यूपीआई ट्रांजेक्शन में। साथ ही साथ 2.5 लाख करोड़ की यहाँ पर जून क्वार्टर में ही वैल्यू होती है, तो कितना बड़ा प्लेटफॉर्म है और कितना यूपीआई में इनका इतना बड़ा शेयर है। तो वो चाहते हैं कि इसको थोड़ा सा हम अलग कर दें और इसको मोनेटाइज करके थोड़ा सा पैसा और उठाया जाए, जिससे कि बैंक को कैपिटल में और स्ट्रेंथनिंग मिले और हेल्प मिले। साथ ही साथ IMPS की बात करें जो कि इमीडिएट मनी पेमेंट सिस्टम होता है, उसमें कंपनी बहुत बड़ा एक रेमिटेंस देती है। करीबन 27,000 करोड़ का यहाँ पर ट्रांजेक्शन वैल्यू बनता है IMPS का, जो कि बैंकिंग में सबसे नंबर 1 पर खड़ा करता है YES BANK को। इसी के साथ साथ ये कुमार ने ये भी बोला है कि when we are talking to our international investor for capital raise, कि हम अपने जो आउट ऑफ इंडिया से भी यहाँ पर कैपिटल रेज की बात चल रही है, बट ये इतना सिंपल नहीं है, इसको थोड़ा टाइम लगता है, 12 से 18 महीने ऑपरेशंस को नॉर्मल करने में लग जाते हैं, वहीं एक्सप्लोर करने में भी लग जाते हैं ऑप्शंस को कि क्या हमारी कैपेबिलिटी है, कितना इंफ्रास्ट्रक्चर लगेगा और कितना इंफ्रास्ट्रक्चर हमें को हम सेल आउट कर सकते हैं, इसकी वैल्यूएशन क्या होगी। तो इसमें काफ़ी टाइम लगता है और वो आने वाले समय में इन चीज़ों को इवेल्युएट करेंगे और इसी के साथ साथ वो यहाँ पर पूरा ड्यू डिलीजेंस भी करवाएंगे कि बैंक के टेक्नोलॉजी बिजनेस का क्या वैल्यूएशन और हो सकता है और इसको किस तरीके से अलग किया जा सकता है। इसी के साथ एक और न्यूज आई है कि YES BANK अपनी जो म्यूचुअल फंड आर्म है, या मतलब आप उसे बोल सकते हो AMC arm है, उसको भी यहाँ पर बेचने की बात चल रही है। मार्च 2019 में अगर वैल्यूएशन की बात करें तो करीबन 2000 करोड़ की वैल्यूएशन थी, वहीं जून 2020 में इसकी वैल्यू मात्र 57 करोड़ ही हो चुकी है। इसी के साथ साथ 6 एंटिटीज ने इंटरेस्ट दिखाया है कि वो YES BANK के म्यूचुअल फंड को बिजनेस को खरीदना चाहती है। बट अगर हम शॉर्ट लिस्टिंग की बात करें तो मात्र दो लोगों को, दो प्रोस्पेक्टिव बायर को ही शॉर्ट लिस्ट किया है YES BANK के म्यूचुअल फंड, YES BANK ने की बोर्ड ने, और उसी के साथ साथ उनको सेबी के अप्रूवल के लिए भेज दिया है। इसका कोई अभी तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आया। सेबी का जैसे ही अप्रूवल आएगा, बैंक अपना जुलाई में एक बोर्ड मीटिंग रखेगी और उसी के साथ साथ वो उसका अनाउंसमेंट किया जाएगा। बट दो लोग जो इसके जानकार हैं उनका मानना है कि YES BANK के म्यूचुअल फंड की दो एक बेंगलुरु बेस्ड टेक्नोलॉजी फर्म्स हैं, जिसमें एक वेल्थ मैनेजमेंट फर्म है, साथ ही साथ एक दूसरी है वो जॉइंट वेंचर है इंडियन एंटिटी और एक leading global private equity fund की, तो वो उन दोनों का कॉम्बो है। तो वो दोनों एंटिटीज का नाम गया है और one of the two technology firm is believed to be an e commerce payment company. तो ये इस स्ट्रक्चर और इसको एक ई कॉमर्स पेमेंट कंपनी को बेचने वाले हैं यस बैंक। तो प्रोस्पेक्टिव बायर का नाम अभी तक पता नहीं चला है, बट जैसे ही पता चलता है हम आपको अपडेट करेंगे। आप हमारी दूसरी सीरीज भी देख सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारे को आपको ऐसी अपडेट्स टाइम टू टाइम देते रहें। आप हमारी दूसरी सीरीज देख सकते हैं Penny Stock Performance, जिसमें हम आलोक इंडस्ट्रीज, बिरला टायर्स, इन सब का एनालिसिस करते हैं। वहीं Mutual Fund Mania में हम म्यूचुअल फंड की डिटेल्ड अंडरस्टैंडिंग, उनके टाइप्स और उनके स्ट्रक्चर को समझाते हैं। Trending और Trending में हम बात करते हैं कि स्टॉक के Q1 results, उनकी एक स्टॉक स्पेसिफिक न्यूज़ पे बात करते हैं। वहीं Stock In Spotlight में हम पर्टिकुलर न्यूज़ पे रखते हैं। वहीं Explained में हम टर्मिनोलॉजीज और एक्सेप्शनल आइटम्स ऐसे टर्मिनोलॉजी को एक्सप्लेन करते हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you.